जिसका प्राचीन नाम काशी समय और परिवर्तन के तमाम थपेड़ों के बावजूद ये अपनी पुरानी विरासत सजोए हुए है मीठी भाशा के लिए विख्यात इस शेहर के लोगों के बोलचाल में गालियों का तड़का इसकी मिठास को और बढ़ाने का कारे करता है ये कहानी एक छेत्र के 1990 के तशक्की है किसी समय में स्वर्गिय चत्रपाल सिंग का बड़ा नाम था जिनके दो बेटे बड़ा अमरपाल सिंग और चोटा समरपाल सिंग समरपाल इलाके का तबंग भूमाफिया है जिसका सपना और मकसद इलाके में साम, दाम, दंद, भेद, किसी भी तरह अपनी जमीन बढ़ाते हुए अपनी ताकत बढ़ाना है तो अमरपाल एक नाकारा इंसान होता है जो समरपाल के दम पर अपनी भोकाल बनाता रहता है मालिक, यह भगत्वा है ना, हमरे खेत में जाई का रास्ता नहीं दे रहा है मालिक और दीरे दीरे हमरे खेत में कबजा करके अपने खेत में मिलाता जा रहा है मालिक नहीं मालिक, यह हरिया जूड बोल रहा है नहीं मालिक मालिक आपी न्याई करिए हम अपने खेत में रस्ता कहा है देदे इसको ए चुप मालिक यह भगत बना बहुत धरामी है भगतवा तू तो चुपकर साब करें क्यों मालिक को सब पता है तू का सबस्ता इसका बात मत मनिगा माली माली के जुट बोल रहा है नहीं माली इस बगल वाले पंडी जी के चड़ावे में बोल रहा है माली बगतवा खड़ाओ खड़ाओ जित्ता भी खेट कब्या किया ना साब वापस कर दे मालिक आस ऑाद कर दो आस कर दो भी पाद को भी खेओा पनिहें, बोल है रखिक कर आसव दे सक पहाँ का रहे च्छकरधारी बावड़ ही क्या कर रहा है कुछ नहीं वो भगतवा और हरिया मालिक से मिलने आए ते हैं यह तो हमको बताएगा बागपाउसरी के गांडू हमको सब पता है मालिक आपको सब पता है मालिक हमको सब पता है तो हर जमीन पर ही कबजा कर रहा है और तुएकर जोरू पर कबजा कर रहा है सब एक तरफ जोरू और दूसरी तरफ जमीन चल कोई बात नहीं हम एक रास्ता निकाल लिए भगतवा से इसकी बीवी नहीं समहल रही है अत्तोरा से तो हर जमीन अब तो अपनी जमीन हमारे हवाले कर दें लेकिन मालिक फिर वही बात पैसा देंगे नरे तुरा फिर देखते हैं इत्तो हर जमीन पर कबजा करेगा कि एकर जमीन पर कबजा होगा तीज यह मालिक चल बाग्यां सब्सक्राइब कि उिषए देफे शैसा थार्राइब छुम आपनी ओर कर दो दूस अत्तो हर जाइब झाल झाल कि का चला गया थारे का चला गया था है वो पहिया जी के फैसला सुन रहा था उन्होंने आपका फैसला भी ब्लट दिया और हारिया की जमीन भी ले ले लिए जाने देरे छोटे तो जमीन सुंग सुंकर निकाल लेता है चल मार्केट लेगा तलब बड़ती जड़ेगा पाये लागू मालिक पाये लागू आटू राम अरे तुम होने वाले सरपंच हो आओ कुरसी पर बैठो अरे नहीं माली बैठो बैठो हमको बहुत खुसी है कि इस बार हमारी पंचायत सीट के लिए रिजर्ब हो गई है जी हम तो तहे दिल से यही चाहते हैं कि तुम ही सरपंच बनो बस मालिक आपका आशिव ठर्वा लड़ा रहा है अब बोला था कि टागड़ा सब्क infinite बैठा हुआ है उसीलिए तो हम आए हैसे हमें भाबवन माश्व कहाँ है भागके जाने वाली है नहीं है खाली हमारे नाम हो जाएगी तो क्या है तुम सरपंज बनोगे ता वापस ले लेना है चीक है मालिक है ना है तो यह काम करो संभुगा ऐसे मिल लो वो करवा देगा है ना जी मालिक कार इस संभुगा है इगोली किसके खेत में गिरी होगी मालिक रैफल है ना इसकी रेंज बहुत लंबी होती है पता नहीं किसके खेत में गिरी होगी हम चाहते हैं कि अगर हम यहां खड़ा होकर रॉकेट लॉंचर भी दाग दें तो रॉकेट हमारे ही जमीन में गिरना चाहिए मतलब सब भायाजी की जमीन हाँ मिल्या तरफ हमारा और उतरफ तुमारा अजूर इदर का तो हमारा गया अब अगर हमको उदर का लेना है यह बंदूक से ले लेंगे यह बंदूक से का है जब ही हमारा है तो हमारा है इसका मालिक तो मैं हूँ न अरे पगले जिसमें ताकत होती है न वही जमीन का मालिक है अच्छा तो आजाओ दिखाओ अपनी ताकत क्या लड़ रहा है मालिक के साथ अरे नहीं चाचा लड़ नहीं रहे थे जमीन जमीन खेल रहे थे जमीन जमीन बड़ों का खेल होता है बच्छों का नहीं कोई और खेल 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 यह लड़ना मत खेलों कोई और खेल अब क्या खेल है चल मार मालेक इस बार ग्यहूं की खेती अच्छी नहीं हुई है दिख तो अच्छी रही है दाना नहीं है उसमें लेकिन ए जो बाबू रोग नालायक कहीं का क्या कर रहा था यह छोड़े मालीक है मालीक आपको लगी तो नहीं अब जाएजिए पहले बबलू ने अमारे पनिशान लगाया था अब हमारी बारी थी उनकी बात छोड़ वो मालीक है मोकर है वो ठाकूर है और हम या तो हम छोटे हैं उनसे तो उनकी परावरी करेगा चल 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 करेवर। घर्श है झाहिए बात ठतर वखरे लोग गिर्शल विर्ष एंगल को लेगा करेवर लो मेहिर और क्यों है यह यह तुम्हार दिये खास है अच्छ है देख रहा है हम खुद देख अरी बहां कैसा है बहुत अच्छा मैं यह ता हूँ के अभी बेंद रहा है अभी मैं अभी यह और सी वाद आफ कर दिम खास है अभी है समझ की ना अब चल दी कर अभी है आई तहसे हैं जो दो कि अ अजी अजय पर्वाइलागे मालिक अरे श्यूपरसाद अरे वहाँ नहीं नहीं यहां बैठो यहां बैठो अरे मालिक हम आपके बराबर में कैसे बैठ सकते हैं आप ठाकूर है और हम चमार अरे किस जमाने में जी रहे हो आज तो लोकतंत्र है ना भूल गय का जिसके पास पावर है वही बड़ा है तुम तो होने वाले सरपंचो चलो चलो आप यहां बैठो और आज हमार अरे थोड़ा पानी तो मिला लेते अरे नहीं मालिक अंग्रेजी का मज़ा चला जाएगा अच्छा सुपरसाद कल को अगर तुम सरपंच बन गए तो क्या तुमको कोई चमार बोल सकता है देखो हम तो चाहते हैं कि तुम इलक्षन खूल के लड़ो बलट हुआ आया था अभी से खुद को सरपंच समझ रहा है मालूम है मालिक जबसे आप उसको पैसा दिये हैं बहुत उड़ने लगा है तुम तो जानते उसे परसाद की हमारे दरवार से कभी कोई खाली नहीं जाता है तुम भी नहीं जाओ गया कोई ज़रत है तो बता दो चुनाओ अगर लड़ोगे तो सिर्फ जीतने के लिए बस मालिक थोड़ा सा पैसा दे दीजिए उसके बाद आप जान भी मांगे तो हम दे देंगे अरे तवा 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 तुम सरपंच हो तुम्हारे जान लेके हम पाप लेंगे कैसी बात कर र वापस ले ले लेना वह इसा दस जमीन ले लेना क्या दिक्कत है भरोसा नहीं है का कर दीजिए उनको कि मारिये सुट्टा है कि मारिये तो सही तब तक मैं जल गया क्या आंख बन कर लो भगवान का नाम लो बाभा कौनसे बाभा बाभा विश्वनाद हां तो वैसे बोलो न ठीक है हाँ लेलो आउर देंगे रख लो ठीक है मानिक जले ठीक है अरे संभाल के जादा हो यह का घर छड़वाते हैं अरे नहीं मालिक जो आपके बराबर में बैटके पिये हैं ना उसका नसा है उभी अंग्रेजी पहड़ी बार लिये है ना अच्छा तो चलते हैं मालिक पर नाम मालिक एक बात हमको समझ में नहीं आई कि आप शीव प्रसदवा के साथ हैं या पल्टुवा के साथ हम किसी के साथ नहीं हैं संभो तो अपने आपके साथ हैं कर दो कर दो किसी के हैं कि अच्छा करे कि अच्छा उक्ते हैं कि आपके अच्छाब लावको नहीं संभालिक बात कर दो अच्छा कि सोंगि बात लाव को तो आप तो हमेशा है ऐसा कहते है पर होता कुछ नहीं है आज बात कुछ अलगे कुछ टगो कुछ तो हुआ है कि रहा है तो है scariest कि अmbreगे Christmas किल कि अभी आप जद शॉडव़ात बात kाल." किल झाल दॕट जा है जघोन हमेशा है आप दोन करेगी बाने यलीख central है कि अभी थächुणिटे। तुमारा हुआत इतना कराम केसे करेंगा, करेंगा? हम, हम, इप अपाच्छन कोज ते कि आदिए। जो जो जोग जो प्रफोने, दो जो बड़ा जो पहले है जो बड़ा, दो जो बड़ा, जो बड़ा से दो दिखराम, क्या हुआ, सुवह नहीं है अमिताँ मुझे साइकल जए ड़ा मैंने पापा से काथा उन्होंने मुझे डाड दिया साइकल ने दिलाई मेरे पच्छा में दिलाँगी तुम्ही साइकल ठीक है चलो सोजा आम दिलाओगे मुझे साइकल तुम्हारी साइकल तुम्हारी साइकल तुम्हारे चाचाजी दिलाएंगे मेरे प्यारे बेटे सोजाओ सोचा कल शुबह तक तुम्हारी साइकल तुम्हारे पास होगी टीक है पापू क्या थाकूर हमसे बड़े होते हैं अभी तक सोया नहीं और दिन के बाद तु अभी तक भूला नहीं हमको बताओ बापू बबलू में ऐसा क्या है जो हम में नहीं है ऐसी कोई बात नहीं है बेटा तू तु मेरा हीरा बेटा है हीरा सोजा ठीक है नहीं बाबू आपने सुबा कहा था ठाकोर हमसे बड़े होते है हाँ बेटा मैंने कहा था पर क्या करें समाजी ऐसा है ठाकोर उची जाती के होते हैं और बबलू बाबा का जन उची जाती में हुआ है तो हम क्या कर सकते हैं पर चिंता की कोई बात नहीं है तु तो मेरा हीरा बेटा है हीरा बहुत रात हो गई है अब तू सोजा कल बात करेंगे ठीक है ठीक है सोजा स्ट्रीज करें प्यूश्र प्यूश्र यूश्र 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 हुआ गुआ है। कि अपने नाम को इतना बड़ा करूंगा कि लोग मुझे मेरे नाम से जानेंगे जाच से नहीं कि अपने नाम अब बताओ के मावल में कुछ गर्मी गर्मी तो हम लोग फैलाते हैं भी यह जलाएंगे भाईया आपके लिए नहीं जलाएंगे तो किसके लिए जलाएंगे पता रखा करो बे जी भाईया है ऐसे भी तुम भाईया जी के पैनल के परत्याशी हो आटू जाटू के नहीं जानते हैं भाईया अच्छा है खुश्बूर भाईया जी भाईया जी के लिए शराब दारू की वबस्ता करो भाईया दारू क्या दो औरकेस्टर वाले भी तयार है भाईया जी बोलिये तो बुला लूं मुकेश जाओ अब विद्यारती परिशद के यारज में जा लेता हूँ यार यह क्या बद्तमीजी है शराफत कहते है इसको बद्तमीजी तो अभी अम नीचे करके आए हटो यहां से अब नशा है एक बार दुबारा करना तु पागल है कर चलियां से नहीं नहीं देंगे भाईया बिल्शुकुल नहीं देंगे यह हम लोग विध्यारती परिशद के और से किसी ना किसी को ज़रू लडाएंगे वरना हर बार की तरह यह भाईया जी के चुचोरों के गुंट हमें किसी पावर्फुल लड़कियों को खड़ा करना होगा मेरे नजर में तो सिर्फ शिवा भाईया ही है कि इस van इसे क्बूरी के अंदर और वाहरं उनसे टक्कर ले सकते हैं लेकिन लेकिन यह कि मैं एलेक्शनन नहीं लड़ सकता हरे शिवा भाए शिवा ब़िया अगे लेकिन क्यों शिवा भईया मजबूरी है मिरी क्योंकि माने मुझे अपने कसम से बांध रखाए इसका सीधा मतलब ये है कि इस बार भी उनका प्रत्याशी सुनील सिंग निर्विरोध चुना जाएगा मैंने अपनी मजबूरी बताई है विद्यारती परिशद की नहीं हम हार नहीं मानेंगे इस बार मनेश जी भी या चात्र संग का अगला द्यक्ष इसबारतू बनेगा मैं वह भी उनके खिलाब शियो भीया कोई गलती हुई यह तो दोचार तपड़ मार लीजिए यह मराज के लिए मैं हमारा नाम का इसा मिल कर रहा है मैं जानता हूँ बहुत भावकाल है तेरा अपने इलाके में दादा माना जाता है तू यह लो चड़ा रहे हैं चना के जार पर भाईया वो बस भावकाल भर है डर मत कुछ नहीं है एक्जामपल देते हैं आपको अलसेशन कुट्ट्ड जो है वह गली के कुट्टों के सामने खड़ा होदा रहे है शेर के सामने नहीं समझाओ यार अगर तेरे सामने वो हैं तो तेरे पीछे मैं हूँ तो डिसाइड हूआ हमारा प्रत्याशी मनीश होगा सोचने का जो हक है सब को देखो हर छोटा मोटादमी बड़ा अदमी बनना चाहता है बानिश्वाव क्या सोचता है इससे क्या करना बात इतनी चोडी भी नहीं है भाईया कर आद सिर्फोन देख रहे हैं ना ना N ל निशा नहीं इसको नशा कहो नशा है यह नशा शीवा उसे बहन मानता है कोई कुछ भी माने इसकी तो हम तसलिस एक दिल लेंगे सही बता रहे हैं अरे यार चली गई चलो ठीक कोई नहीं फर पड़ाना बन हां सिग्रेट हां तुम क्या फर पड़ा रहे बताना मैं बस यह बोल रहा था कि मनीश के पीछे शीवा है अच्छा आपसे कुछ बात करना चाह रहे थे प्या है क्या है कि मतलब यह सुनिल है नमस्ते भी यह बहिया हम आपकी एक्तम दिल से हिस्सत करते हैं ठाकूर अरी मर्दं सिंग के पेटे हैं वो बोलो विक्रम जो बोलना चाहते हो मतलब सीधे पॉइंट पर आ जाते हैं ठीक है ठीक है आज भी हम सोच रहे थे सुबा सुबा मतलब स्वर्ग में उनको कितना तकलीफ हो रहा हो चमार है साला मानिश्वा यह स्टुडेंट यूनियन का इलेक्शन है विक्रम यहां स्टुडेंट पढ़ने के लिए आते हैं एतम सही और जो लोग पढ़ायली खाई करने के लिए आते हैं वो लोग पढ़ायली खाई पर द्यान देंगे एलेक्शन के लिए तो हम लोग है हैं पाफी है हम तो कहत एक है यहां आप कहड़ा हो जाते हैं आप खड़ा होंग तो चोड़े और नहीं चोड़ेगा आप च्छाए से अच्छा है नविक्रम तौबनेे इल्यक्शन की तो तैयारी बहिया हम अरसाल करते हैं और सबसे बड़ी बात है कि आज तक हमारे सामने कोई खड़ा हुआ भी नहीं जहां तक रही बात नहीं मनिश्वा की कितना दिन तक आपके नाम का उक्सीजन सिलिंडर लेगा उड़ता रहेगा हाँ सिवा वो उक्सीजन सिलंडर है विक्रम जिसके उक्सीजन की सप्लाई इस यूनिवर्सिटी का हार एक स्टुडेंट है गुंडा मंदली नहीं फिलिजी पयादी मलाई पहलवान तेरा लगते ही ना मलाई में और मज़ा आ जाता है तू एक काम कर तू तू मलाई की दुकान खोल ले गुड़ आइडिया मैं और दुकान का नाम रखना पहलवान मलाई अरे भाईया जी कई हमारा नाम मलाईयों पहलवान ना हो जाए चलो यह बाब साब पैसा पर बड़की अम्मा कहती थी जाते हुए को पीछे से टोगना नहीं चाहिए अशुब होता है कितना हुआ चालिस रुपया हुआ चालेस हुआ फॉर्टी तो एक कां मकरो तुम हम और सो रप्यआ वापस वह एपी है वह इस लिए क्वेंकि इसकी गोली जो है वह वो एक सो चालेस रुपिया किये गोली का हम का करेंगे अरे गोली का तुम ही करोगे जो करेगी गोली करेंगी तुम हारा कि वोली की अरे गोली कि अरे गोली मुझे से स्वपते हैं कॉ जिन्ता मत करना, आज़से मैं दिरागे हाल रखोंगा why are you sad brother? just cheer up आप टेबल आप सब आप मेरे भाई अंगरेज तुबता मिस्थेक को कहते हैं एंगलिश में मिस्थेक इंगलिश मैन मेरे भी मिस्थेक विक तुछे दोस्थ बनाकर मेरे भाई अरे आज आज तूब अँर अगरदा उड़ा दिया हां तो अधार कलका तो एकदम नियूस होब है वहां से हैं बोला लग लग रहा है भुत को काई गरीब को मार दिया और पर च्या कर हम को पीछे जो और जानता है कि आ ना तो हमसे को ब्रदास्ट नहीं होता है सटक जाती आहिक अप 40 रुपिया अब चालेस रुपिया लेके के हम भाग जाते हुसका जलत हो गया पर खेर वे सब छोड़ो तुम तू बता तेरा कॉलेज के आम पस कैसे चल रहा है यह सब बढ़िया चल रहा है अली बस है कि मतलब अरे यह जो मनिश्वा है न उसको विद्यारती परिशत वाला सब जबरदस कौन कर रहा है वाईया कौन शिवा वो शिवा भी जिन्दा एक है अरे मा कसम भागवान यह साला ठाकरों का खून है इसके अंदर या मिक्स ब्रीड हम को समझ में नहीं आता हम कुछ करें क्या नहीं बढ़िया टेंशन का कोई बात ही नहीं है मनिश्वा पहले पर्चा भरे तो शिवा सपोर्ट किसको करेगा यह तो है चल ठीक है चल बड़ी मां इंतजार करें तेरे खाने पर खाना खाराम कर हां ठीक है चल ख्याल रख ठीक लहारिया लुट्टाए राजा अ क्या कर रहा बाई क्या हुआ जल्दी कीजे ना का राद भर पगड़के बैठेंगे इनका हां देखे ना इनका गुबाराई फूलता जा रहा है कहीं फट बढ़ गया तो हमारे हाथ में मूद देंगे यह दगो बाई तुम्हाए पास दोईवी कल्प है या तो कि तुम खड़ा होगे या तो कि तुम्हारा खड़ा होगा बाई हम ने खड़ा होगे चलेगा बाई लेकिन इसका खड़ा होना बहुत जरूरी है मैंने मूद ने खड़ा हो इसका कोई इस्तवाल ने किया था ने खड़ीख निघंड ये अज़ेन पाइब तो मधर, वह जह को छूद दूद ने ख़ब कि अच्छा चुटकी तु जा अच्छा चुटकी तु जा अच्छा चुटकी तु जा अच्छा जब तक यह तुमारे शकल ना देख लू ना तब तक दिल नहीं भड़ा मेरा भी वही हाल है जब तक तुमें तेखना जूंचा मैं भी देखती हो यह तो लास्ट यह फिर यूनिवर्सिटी फिर कर लेना देखना कॉन वेट करेगा और कॉन खड़ा रहेगा कैसे रहूंगा इतनी दुनों तक तुमारे भी ना अब इतना भी मत फेको कौन है यार एक सब्सक्राइब कर लोगा एक दम भाईया अपना भाईया केला जीतना भी चाहिए यार यह मनेश का अचानक से गाइब होना मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा और जब मनेश ही गाइब है तो आखेर हम लोगे साथ खड़ा कौन होगा यह गुंड़ागर्दी ऐसे ही चलती कब होगा हमें तो नहीं लगता भाईया इस बार आने वाला है काया बे नहीं लगता उसका गार बाद दियो तकर बंघिए यह सब कभ़्या राजीव पता नहीं मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा कि कहीं कुछ अनूनी तो नहीं हो गई रूसके साथ मैं नहीं मुझे लगता है यह सब विक्रम के गुंडों नहीं किया होगा हमरा हो रहा है खड़ा बाबू जी भाइए अच्छा हम जा रहा है लेने इसको थोड़ा सुला करके आते हैं सुभा से उसका मोबाइल बंद आ रहा था तम मैंने वसीम को उसके घर पे भेजा उसके घरवालों ने कहा क कि वो कल रात को ही कहीं चला गया और उन्हें भी कैकर गया था कि वो कल आएगा है मतलबं यह की वह जहां भी गया है अपनी मर्जी से ही गया है ना या तो फिर उसे जाने के लिए फोर्स किया गया है उसे मैदान से हटाया गया है राजीव अब जाईए महाँ पर मज़ा लीजिए अब यहाँ निर्विरोच चुनाथ चुताने के बाद देखेंगे हैं मादर्चोथ जाके सिग्रेट लेके आप कि आख आन सकी कि आले तो खनित बंगे मत तो को भून्याद चुपसों बढ़ें जाओ चक लोंडी आए, सीधा चेक करके दियेंब डाइरेक्ट एडमिशन पक्का है नॉमिनेशन पॉर्म नॉमिनेशन पॉर्म महातर चुछ रेड़ी पुछ पुछ रेड़ी भईया, आपके लिए एक नंबर वन का नाम सोच रखे हैं भव काल चंद एक एक सीधा रफ क्या एक लग वही बात है अरे बिल्कुल सही है लेकिन मेरा आदमी आएगा पांच लाख रूपिया लेके उसको चूप चाप रख लिजिए और काम हो गया समझे बाकी हम देख लेंगे हाँ लेकिन भाईया जी तू न इस सरकारी रिकॉर्ड का कोई चिंता मत कर जितना कहा जाए उतना ही करो बस भाईया जी सुने एक सेकंड अपना दिमाग कहे लगा रहे हो बात नहीं मानोगे न तहीं छोटा करके इसी में पिसवा दूंगा समझे मैं सौरी भेजिए अधर मास्टर साथ मैं डीन बोल रहा हूं भाईया जी हेड मास्टर नहीं अरे यार हम तो आठवी पास हैं मस्टरी समझते हैं डीन विन तो हमको समझ में आता नहीं डौन जरूर समझ में आता है आरे छुड़े बताइए क्या हुआ तो साले तुम महां बैठके क्या घंटाव खाड़ रहे थे और मैं क्या कर सकता था भाहिया जी मैं उसे रोक भी तो नहीं सकता था तेरी मा की साले हाँ बबलू हाँ जी पापा मैं मैं देखता हूँ पापा क्या कर लें अगराम लगाओ हिरो को फोन लगाओ कहीं लगाओ अगराओ बबलू भीया हाँ बहिया कहा है चोटे बहिया बहिया केंप केंपस में है क्या हुआ मुझे सब पता है कौन से देवी के दर्शन चल रहा है तुम्हारे दर्शन खतम करो और केंपस जाओ देखो क्या वाल मचा है वहां पर देखते है भीया फोन करते आपको बहन के लूर कपड़ा ले ना शीवा भाईया शीवा भाईया किसी अजीत नाम के बंदे ने उनके अपोजिट नॉमिनेशन फॉर्म भर दिया क्या बात कर रहे हो कौन है वो कहां है वो कि तुम ही हो जो इलेक्शन में खड़े हो रहे हो हमें खुशी है कि तुम इलेक्शन में खड़े हो रहे हो हम सब विद्यार्ती परिशत से हैं मैं सब के बारे में सब कुछ पता है पता है पर कैसे नदी में उतरना आसान है राजीव मगर उसे पार वही कर सकता है जिसे नदी की गहराई के अलावा हर बड़ी मचली और मगरमच के बारे में पहले से पता हो तो तुम्हें लड़ने वाला विद्दार्थी परशद तो है ही लेकिन जब उन्होंने मनेश को भगा कर गुंडागर्दी और जातिवाद की राजनीती शुरू की तो मुझे मैदान में आना पड़ा क्योंकि मुझे जातिवाद से जक्त नफुरू मुझे तुम्हारे विचार काफी पसंद आया अजीत अब से विद्द्यार्ती परिशत के लोग तुम्हारे साथ खड़े रहेंगे और इसके इलावा ये शिवा हमेशा तुम्हारे साथ रहेगा चला तो मैं अकेला ही था लेकिन तुम लोगों ने तुम्हेरा कारवा ही बना दी है शिवा भाई अजीदर होते हैं ना कारवा वही बन जाता है आज से अजीत और शिवा की जोड़ी और ये रहा तुम्हारे पीछे का कारवा विशारा शरीफ लड़का है लगता है इसे भाईया जी के पावर के बारे हैं पता नहीं अपी अईसा नहीं है फरीदा मुझे तो ये मामला कुछ अलग नजर आ रहा है अच्छा जरा टाइमिंग पे ध्यान दो बिना शोड़ शराबा की हुए आता है और पड़्चा भरक सब्सक्राइब के चला जाता है जरूर ये सब उसकी सोची समझी हुई साजिश है गौतम तु फिल में जरा कम देखा कर तुझे हर चीज में सस्पेंस चाहिए अरे अब तुम्हें कैसे समझाएं पगली वह सब छोड़ बट अगर ये टिक गया तो इसकी जीत तो पक्की है अब लग रहा है केंपस के दिन सुदरने वाले हैं हाँ यार विद्ध्यारती परिशत को सपोर्ट करना चाहिए कम से कम इन गुंडों से चुटकारा तो मिलेगा विक्रम के गुंडे मनीश को वोट ना देने के लिए हमें डरावी सकते हैं उसका तोड है मेरे बाद मैं भा अहां बटा करेया था नारत मुनी मत कहिए मालिक माहा भारत का संजय कहिए जो आपके लिए रोज नहीं-नहीं ख़बरें लाता है अब एस साले मुझे दिरतराश्च बना दिया मैं अंदा हूं क्या अंदा बनाती है अपने लिए बोला था और अभी अभी एक ख़ब लाया क्या कह रहे है क्या हुआ है सुना है कि यूनिवर्सिटी केमपस में कोई अजीत नाम का लॉंडा भाया जी की पैनल के खिलाब ख़ड़ा हुआ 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 है कौन जात का है का नाम बताए थे अजीत यादब कि देख रहे हुँ कि छोटे में बहुत इंट्रेस्ट ले रहे तो चल जा उसी का पकड़के को चल खड़ाओ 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 नहीं मालिक मैं तो हमेशा आग को आगे दिखना चाहता हूँ क्या के जाना है कुछ फरक नहीं पड़ता पड़ना चाहिए क्योंकि कहते हैं कि राजनीती की पहली स्टीड़ी केमपस ही होती है और आपका बेटा केमपस में है चरम को आग लगा चरम के कशंदर और सारे घंब बाहर हुआ हुआ एक दरह सुछिया कितना अच्छा है ना विध्यार्थी परिशेत की और से भी खड़ा होगा केमपस उधर जाएगा गुंडागर्दी कम होगी चिछोरा पंती कम होगी अब इकितना होट है यार वो पागल है कोल रिंक है अरे कोल रिंक की बात नहीं कर रही हूं यार फिर अजीत के बारे में ब काओ दूम कुछ नहीं कुछ तो है मैं बस सोच रही थी कोल रिंक पी वो तो ठीक है मैं पी रही हूं क्या बात है भाईया जी आप तो बिलकुल च्छा गए हो अब च्छा नहीं गए है भोकाल है भोकाल भोकाल अरे भोकाल माने क्या होता है अरे कमलेश आव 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 भाईया जी पनाम मार्केट में गजब का माल आया है दिल खुछ हो जाएगा कि माल अच्छा है क्या कहते है सेक्सी सेक्सी ठीक है पाच-पाच-बिस कर देश का जी लेकिन देखना कि माल में कोई डिफॉल्ट ना निकले वरना इसका पहला ट्राइल आरे भाईया जी कभी विश्वाद घात की हैं का अरे चुटे आज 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 अच्छा है अच्छा है अच्छा बहुत कुस्सा है कौन है कौन है जंडू तेरे कॉलेज में हरे हम देख लेंगे भाईया उस मादर चुट का तो हम यहाल करेंगे ना कि कॉलेज तो छोड़ो यूनिवर्सिटी से नाम कटा के जाएगा देख तुझे जो करना कर हूं जैसे उसे हैंडल करना कर हूं बस इतनी कोशिश कर कि मुझे कॉलेज ना आना पड़े तु मुझे जानता है और मेरे गुस्से को भी कॉलेज में बहुत कंट्रोल करना पड़ता है अरे हम देख लेंगे भाईया टेंशन नहीं है तो डील पक्की समझी जाना कलेक्टर साहब हाँ हाँ डील पक्की है लेकिन जरा समाल के क्योंकि अगर मामला खोल गया तो नौकरी पे आ सकती है बड़े भाई आप क्यों टेंशन लेते हैं है दिल्ली सरकार से जो एक रुप पैसा बच जाता है तब हम तो उसी पचासी पैसे की बात कर रहे हैं ना उपर भी तो सब भरस्ट लोगी बैठे हैं और मंत्री उन्होंने तो मौन वरतली रखा है वो सब ठीक है लेकिन मैंने जो आपके बारे में सुना है आपने सही सुना है मंगर हमारा भी एक उसूल है कि अंदे में दादागीरी नहीं और दादागीरी में धंदा नहीं ठीक है काम हो जाएगा अब तो यार हम लोग जै वीरू की तरह जोड़ी बन गया है हाँ सिगरेट्या चाहे दो चाहे बोल भीया दोड़े चाहे देना जी भीया चेनी थोड़ा कम डालना वे हाँ या लीजे वे यह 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 जगा अच्छे एक दम बढ़ियां अजीत मुझे बड़ी तेज से सुसुआ ही है मैं जरा खाली हो कि आता हूं एक नंबर ठीक जाओ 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 अरे प्रिया हां अरे कुछ नहीं यार बढ़ी चोर से सुशुआ है ती उसी का अनंद ले रहा हूं हुआ है हुआ है है ለፍ፫ focused pump कि क्या कहात तुने मिलता हूं तो बताता हूं बड़ाया की छोटा क्यों भे तो इलेक्ष्ण लड़ रहे हैं लडने के मूड में तो तुम लोग लग रहे हैं मैं तो इलेक्ष्ण में खड़ा हूं अगर खड़ा है तो बैठ जा मेरा ऐसा कोई रादा नहीं है जुबान लड़ाता है बहिंचोद बहिंचोद बोलती है तो ही बताओ तुम्हारी बहिन हमारे पास आएगी कि हम तुम्हारे घर चले तेरी तो बहिंचोद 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 बहुत ट्राई किया हम लेकिन हो नहीं पाया अरे शिवा साथ 10 ते रहा है भीया वो गरबर हो गया है इसमें गल्ती ना तेरी है छोटे और नहीं है सब शिवा की वज़े से हो रहा है हूं कि शिवा तोस मलीश के साथ भी दाना हां समझे नहीं हम भाईया मैं समझाता हूं देख छोटे डर हर इंसान के अंदर होता है लेकिन लगता है कि लॉन्डा कोई और मिट्टी का मना है कोई नहीं देखते हैं तो टेंचन नहीं ले मैं आता हूं देखने केमपस को बता दो पबलू ठाकुर आ रहा है कर दो अरे अजीत भाईया सुना है कल तुमारे उपर अटेक हुआ था हाँ हुआ था तो छोड़ना राद गई बाद गई यह तो कहानी यह लगी तुछ ले रहा है अरे भाईया राद गई बाद गई नहीं बाद बढ़ गई बबलु सिंग आ गया है भाईया जी का बेटा अरे बहुत ही खतरनाक आदमी है जानता हूं रे आया होगा सुलील का प्रचार करने चलो अधिकंगत वह यह वह जोबी हो लेकिन अब भाईया मैं तो चला रहा है अधिक्रिया प्रणाम प्राद अधिक्रिया नाद में वह अधिक्रिया लाई कैसे चल रही है एक दम फस्क्लास भाईया जी वह सामने बल्ठा हुआ हुआ कोई दिक्कत हो तो हमको बताना जी बिल्कुल भाईया टीचर को तुम्हारे घर बेज देंगे सर को अच्छे से पढ़ाएगा जी भाईया जी अब हम पढ़ाते हैं हुआ है तो आप हैं जो एलेक्शन में खड़े हो रहे हैं मैं ही नहीं मैं भी एलेक्शन में खड़ा हो रहा हूं आप जानते नहीं हैं क्या हमारे बारे में जामता हूं तो अरे बैठ जाओ यार और तुम खड़े हो जाओ शाबाज देखो ऐसा है कि तुम्हारी नोट बूक देखके लगता है कि तुम पढ़ने लिखने वाले बच्चे हो यहां सब पढ़ नहीं आते हैं नहीं सब नहीं आते हैं लेकिन तुम आए हो अच्छा है करो पढ़ाय लिखाई करो लेकिन क्या है यह एलेक्शन पॉलिटेक्स तुम्हारे बसकी नहीं है है ना बैठ जाओ पॉले कड़ा हो तो बैठने के लिए बोल रहे हो आखर चाहते क्या हो अरे हम सब के बहलाई जाते हैं तुम्हारे पर बहलाई जाते हैं इसके बहलाई के बारे में तुम्हें सोचने की जरूरत नहीं है पबलू कि जब एक ठाकुर बात कर रहा हो तो दूसरे ठाकुर को बीच में बोलना नहीं चाहिए ये स्टूडेंट के यूनियन का इलेक्शन है बबलू ठाकुर रियादों की लडाई नहीं अब देखो ऐसा है कि जिसकी ताकत कुर्सी भी उसी की है बच्पन में सुना था जिसके पास ताकत होती है जमीन उसी की होती है अब जमीन के जगा कुर्सी आ गए ठीक है तो आजा मैदान में दिखा आपनी ताकत अरे तुम हम तुमको प्यार से करो करो कि मलकात होती है तुमसे किदर आओ क्या है तुम्हारा चुनाव चिन जलता हुआ मशाल है जल कहा रहा है जलना पड़ेगा ना हाँ थोड़ा अजीत यादव अब देखो अब यह जलता हुआ मसाल अब लग रहा है बहुत पहतरी हां इसको जलाते हुए लेकर जाओ ठीक है चुनाव चिन है समझे जाओ और सुनो वह फाड़ दो में अबकिन हां मेपने कशने करना पड़ेगा हुआ है जीत यादव अब कुछ चिकत कहते है ऐसे लग बनें की मेकप करना पड़ेगा अभग पड़ेगा हैं आघ को बढ़ें थोड़ा इनों को भीजे बनाव थोड़ा क्या बात अरे सूंदर लग रहा है आई है यह यह य तो यह डाउन टु अर्थ वाले हैं भी हाँ जलो बढ़िया है आप सब सही है आधे घंटे लेट एक्स्ट्रा क्लासिस थी पापा मम्मी कहा है होगी कहीं अंदर यह रही आपकी मम्मी चाही के साथ यह लीजिए सुमन जी अजीद की कोई खोच खबर है कहा है क्या कर रहा है नहीं वो जो दो महने पहले आया था आपसे मुलाकात हुई थी उसके बाद से तो उसकी कोई खेर खबर नहीं है क्रिया जी पापा अजीद तुम्हें बहुत मानता है ना येस एनी डाउट नहीं इसलिए तो पूछ रहा हूं कहां है क्या कर रहा है कोई कॉंटेक गॉंटेक है उसका इसी बात का तो गुस्सा है ना मिलेना एक बार अच्छे से लडाई करूंगी अजीद शीवा उनिवर्सिटी केंपस में यह सब जो कुछ हो रहा है नहीं हो रहा है अच्छा नहीं हो रहा है अजीद ने केंपस में गुंटों की दख़र अच्छी बात नहीं है लेकिन सुनील को समझा है कौन यह ये सब जो कुछ हो रहा है, सिर्फ होर सिर्फ तुम्हारी मज़े से हो रहा है I am sorry sir, लेकिन अजीत ने campus में गुंडों को नहीं बुलवाय था हाँ हाँ, बट अजीत के खड़े होने के पहले, यहां किसी भी election में कभी भी ऐसा नहीं हुआ Sir, पहले election नहीं, selection होता था Election तो अब होगा ठीक है, तुम पे जान लेवा हमला हुआ, campus में इस तरह का violence में बरदास नहीं कर सकता लेकिन Sir, campus में अटेक नहीं हुआ था, अटेक केमपस से बाहर हुआ था और उससे हमने पटने के लिए सक्षम है I know Shiva, you are capable, but Ajit को अपने चकर में मोहरा मत बनाओ Sir, election लडने का निर्ने मेरा अपना था Shiva ने तो मुझे सिर्फ सपोर्ट किया Okay, you may go now Thank you, Sir Ajit, Shiva, मैं प्रिंस्पस साब की सारी बाते सुन रहा था मुझे पता है कि यह उनकी गलती है पर फरियत उनकी मजबूरी है वो क्या हम सब मजबूर हैं इसलिए तो मैं मैदान में आया हूं, Sir Don't worry, Sir इसके अध्यक्ष बनते ही सब ठीक हो जाएगा मेरी वेश्ट विसस हमेसा तुम्हें साथ है Thank you, Sir कर दो आया है आया है आया है सबस्ताइब कर दो कर दो कर दो झाल झाल जिससे कोई जीत न सके अजीत निशा निशा तुम याओं छात्रों को एक ही नारा अजीत हो अध्यक्ष मारा वाह जिससे कोई जीत न सके अजीत वाह सब का प्यारा अजीत हमारा सबका प्यारा या सिफ तेरा प्यारा अच्छा उसे पता है रुक मैं उसको बता राती हूं अरे रुक रुक तु बैठना अच्छा तु कब बताने वाली है पता नहीं देख टाइम से बता दे वना ना में सजाती रह जाएगी अजीत है अजीत है जाएगी करूंद कर दो बहुत जो नार्भ बहुत दो खड़ ने हैं बेर्था था तो कर दो कर दानी किलिए कर दानी कि बैथ ने कीलिए आक़ कि चाहते क्या ति यह बहुत प्राइगी हम रहके नहीं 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 है प्राइगी नहीं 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 है पाप हम आपको लगाते हैं अब यह उस अजीत को टपकाने जा रहे हैं बबलू रुग्जा हमको सब पता चल गया है अरे और फिर भी आप हमको रोक रहे हैं आँ क्योंकि युद्ध में रण नीती अपनाई जाती है और राज नीती में खूट नीती तुम कोई गुंडा नहीं हो बलकि तुम्हें एक नेता बनना है सब ठीक हो जाएगा मैं लखनों से जब आऊँगा कैमपस उत्ते हुआ जाऊँगा ठीक है आएब आएबएबएबज यी शिद्धी आएबएबबग ँल्मी कौन है यह बुचाल मचा रखा है कॉलेज में बबलु का दिमाग खराब हो गया था दुनिया जानती है दिमाग से तेज उसका हाथ चलता है जी भहिया जी मैंने चाहता कि कोई यह देख यह देखी यह देखिए अजीत यहां पे जितनी सारी चीजें है पेंप्लेट शपवा यह दो शपवा के सारों तरफ लगवा दो और पोस्टर के लिए बोल दो संभू यादो अरे अजीत कल तक वो सब कुछ हो जाना चाहिए अरे हाँ हो जाएगा सब जाएगा टेंशन मतलो ठीक है पड़ाबाव जी खुश रहो बेटा बेटा तुम कहां थे हाँ बाव जी मैंने इस कॉलेज में अड्मिशन लिया है थोड़ा बीजी था इसलिए आपसे कॉंटेक नहीं कर पाया बेटा तो इतना बीजी हो गया है कि अपने बाव जी और परिवार वालों को ही भूल गया मुझे मेरा परिवार मालूम है बाव जी और मैं ये भी कभी से आपके परिवार का हिस्सा हूँ क्या हुआ बहिया जी कुछ नहीं है आप नहीं समझागा करें तो मैं जीत को बुलुआ हूँ ज़रत नहीं उसकी है मैं खुद मिलूगा उससे बिटा तो बढ़ा हो गया है अब अपना निरने खुद ले सकता है ऐसी बात नहीं है बाव जाना चाहता हूँ कि बिटा तु समझदार हो गया है और जीवन में कुछ बढ़ना भी चाहता है कि यहां तुझे कोई भी परिशानी हो तो बोलना है मालिक की बहुत चलती है यहां उनका नाम ही काफी है अरे मालिक यह अपना अज्जु जानता हूं अच्छी तरह से जानता हूं और बिटा अज्जु कैसे हो तुम इतना बढ़ा प्रणाम भाया जी है खुश लिए यह जानकर बहुत खुशी हुई कि तुम इस इलेक्शन में खड़े हो रहे हो मगर तुमने हमारा पैनल क्यों नहीं चुना क्या फरक पड़ता है अगर तुम ठाकुर नहीं हो तो आखिर हो तो हमारी ही उलाद ना हवेली का नमक्खा है तुमने तुम्हारी जीत में भाईया जी की जीत है सुनील जी भाईया जी अगर इलेक्शन में खड़ा हो रहा है तो तू बैठ जा हवेली जा रहा हूं बहुत दिन हो गया ना अगर समय मिले तो आजा में यह सब क्या था अजीत शिवा क्या तुम लोगों को मुझे पर शक है शक नहीं करने के भी कोई वज़ा नहीं है अजीत भाई आजी ने जो कुछ सुना वह जूट था तुम सब ने जो देखा सुना वह सब को सच था और यह भी सच है कि बचपन से मेरा उस हवेली में आना जाना था क्योंकि मेरे बाबुजी वहां के ड्राइवर थे और आज भी हैं लेकिन तुम सब जो सोच रहे हो वह सब बिलकुल गलत है हां मैंने कहीं हम भी उस हवेली की जीत में तुम्हारा साथ तो नहीं दे रहे हैं तुम लोगों को लगता है कि हवेली की बात करके उन्होंने मेरी इज़त बढ़ाई है लेकिन सस्त तो यह है कि उन्होंने मेरी बैसती की है मुझे तो लगता है कि भाईया जी ने अजी सर को बदनाम करने और हमारे अंदर फूट डालने की चाल चली है ठीक है अगर तुम्हें लगता है कि तुम सही हो तो विद्यार्थी परिशत खुल कर तुमको अपना पैनल देगी कि बोलो अजीर मन्जूर है तुम्हें मुझे मन्जूर है मुझे बहुत खुशी होगी तो ठीक है अजीर तब हमारा ओफिशियल नेता बनेगा और जो बाके की जमीने वो भी होई जाएगी कुछ दिनों की बात है बस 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 करिया नोटन की संबू काका आप यहां वफादारी का ड्रामा कर रहे हैं और वहां पे आपका लउंडा हमारी इज्जत के साथ में खेल रहा है अब अबने रोक लिया हमको वर्ना स्हरामई के लउंडे को तो हम संबू से तमीच से बात किया करो पर इसकी बेजिती करके तुमने हमें गाली दिये अरे तो च्ञा करें आप ही बताए ना अम क्या करें आपको बता इंके लंडे ने क्या ड्रामा किया है विद्यार्ती परिश् बबलो की बात का बुरा मत मनना, वगर इसकी बात को जड़ा गहराई से सोचना, चम्बू, हम खब तक काबू में रखेंगे, इसका गुसा तुम जानते ही हो, कहीं किसी दिन उचनी छोगिया तो, अरे जिंदा रहेगा तो इलक्सिन लड़ेगा न, अच्चो को समझाओ, आपने कुछ जादे ही सर पे नहीं चड़ा हुए, पापा, ऐसे, कुछे और बिल्लियों को पालतू बनाने वाले बहुत इंसानों को देखा होगा तुमने, अगर इंसानों को कैसे पालतू बनाया जाता है, यह अपने बाप से सीख, प्यार से, पुछकार के, तुम इंसान और कुत्तों को अपना गुलाम बना सकते हो, यह वफादार इंसान ही हमारी सबसे बड़ी जब तक तुम इन्हें पालना नहीं सीख पाऊगे कभी भी बड़ा सामराज खड़ा नहीं कर सकोगे यह बताओ तुम उससे प्यार कितना करती हो प्यार पांच किलो अरे यार पांच किलो कम से कम साइज देखके बताई होती यार पांच किलो बस इतना ही टूमज है यार हम लोग इतना प्यार करते हैं के एक साथ रहते रहते भाई बेहन जैसे दिखने लगे हैं पता नहीं शादी तक क्या हाल होगा तो कल ऐसा करो ना राखी लेके आओ अच् कुछ भी क्या कुछ भी मैं तुमसे स्रिसली पूछ रहा हूं कि तुमसे कितना प्यार करती हो तो कभी भाई बेहन कभी ये कभी इसका क्या मतलब यार मैं बहुत सीरिया सुन तुमारे लिए क्या पूछ लूँ अच्छा अगर मेरी किसी और के साथ मतलब शादी हो गई और अब खुद भी जान देदूंगा अब है जित्ता हम गेरे उत्ता सुनो ज्यादा बाते मत पेलो है का गेरे हो सुनो राणा हा भाई है तक को भोस अड़ी बात करते हैं तुम से हाँ भाई बोलो जलाएंग्या इंस्पेक्टर मर्डर केस में सीबी आई हो सकती है तुमारे आदमी सब तैयार है कि वो सारा इल्जाम अपने उपर ले ले हैं हाँ भाई है सब तैयार है प्रताप भाई ने हमको बताय था तो हमने सब एकदम सेट कर दिये हैं राणा प्रताप मेरा भाई नहीं सब कुछ है तो मेरे लेक्ष्मन भाई राम के लिए बनारस में पैर जमाने का रास्ता मिला गया वो दो कोडी का भाईया जी साला बनारस का किंग बना बैठा है वही न्यूज देनी दी आपको भाईया उस यूपी कॉलेज में जहां पे उसका वर्चस्व था आज वहीं पर एक अजीत नाम का लॉंड़ा उसके खिलाफ खड़ा हो गया है किसके सपोर्ट से किसी के नहीं और मज़ेदार बात तो यह भाईया कि वह उसी के ड्राइवर का बेटा है वैसे अपना शिवा उसके साथ खड़ा है सपोर्ट में कौन अरिवर्दन सिंग का बेटा जी भाईया अब आएगा मज़ा यूपी कॉलेज में घुसने का रास्ता मिल गया तुम कल ही शुवा के साथ अजीत को बुलाओ जी बहिए चेर्स यह पर नाम भाउ जी आप यहां तुमने एसा काम ही किया कि मुझे यहां आना पड़ा बैठी नम यहां बैठने नहीं कि तुमें संभाने आया है कि तुम एलेक्शन मत लड़ो कि और तो भाईयाजी ने आब आपको भेजा यहां इलेक्शन से ढर गया वहा हूं यह नहीं एक बाप डर तुम उन्हें नहीं जानते बेटे मैं उन्हें सुभर शाम देखता हूं कैसे किसी इंसान की जान लेना उनके लिए मच्छर की जान लेने के बराबर है एक बात समझ लीजे बाउजी मैं अपनी शर्तों पर अपनी जिंदगी चीऊंगा शान से जीऊंगा और शान से मरूँगा तुम समझते क्यों नहीं बेटे ये राज नीति उजीटि बड़े लोगों का काम है हम चोटे लोगों को रोटी के से कमाना ये सोचना चाहिए जिन्दगी भर गुलामी करते करते आपकी सोच भी वैसी ही ही हो गई ये बाव जी ये नौकी मेरे लिए गुलामी नहीं है बैटा तेरे दादा भाईया जी के बाबु जी के हाँ ड्राइवर थे मैं भी भाईया जी के साथ लग गया और उन लोगों से हमारा खांदानी रिष्टा है उन लोगों की वज़े से हमें मान समान सब कुछ तो मिला है तो उनकी निजर में चतरपाल सिंग के ड्राइवर का बेटा समरपाल सिंग का ड्राइवर होना चाहिए सबर पाल सिंग के ड्राइवर का बेटा पबलू का ड्राइवर होना चाहिए वो राजनीती में कैसे आ रहा है वो भी उनके खिलाफ यह इस दो चलो लेकिन एक बात समझ लो बेटा राजनीती में सफल होने के लिए किसी बड़े नेता या बाहुबली का सपोर्ट होना बहुत जरूरी है जब तक किसी नेता या बाहुबली का पीट पर हात नहीं होगा न तो कुछ भी नहीं हो सकता है वैसे तुम्हारी मर्जी बिटा ठीक है बाउजी मा मा आपको पता है अज्चु भाई यूपी कॉलिज से एलेक्शन लड रहे है हां नहीं नहीं भायाजी के खिलाफ हां ऐसा नहीं हो सकता तुझे जरूर कोई यह सच है सुमन हो मैंने उसे समझाने की बहुत कोशिश की पर उमाना नहीं उसे पता नहीं कि वह अपनी जिंदगी के साथ खेल रहा है अब जरा तुम समझा कर देखो शायद समझ है प्रिया जा तु दोग कप चाई बना लेया ठीक है लाती हूं मैं यह अच्छू भी है भी न देखिए जी आपको तो पता है उसने हमारा रिष्टा अभी तक स्विकार नहीं किया है लेकिन फिर भी मैं कभी कुछ नहीं बोली मेरे लिए तो यही बहुत बड़ी बात है कि उसने प्रिया को अपनी बेहन माना लेकिन लेकिन अगर फिर भी आप कहते हैं तो मैं उससे बात जरूर करूंगी चोटे मूँ बड़ी बात होगी मालिक पर जो बात मैं आपको समझाना चाह रहा हूं वो बात आप समझ नहीं या समझना नहीं चाहते हैं सब समझ रहा हूं चक्करधारी सब समझ रहा हूं और तेरी ये बात वी सही लग रही है कि जब तक हाथ में पावर नहीं होगा इस हवेली में मेरा हाल जोड़ी के कुत्ते की तरह होगा समझ रहा हूं सब समझ रहा हूं जब सब समझ रहे हैं त कि मेरी आखात कि जानता है ने मेरी आखात इसकर में हम इसलिए खुल कर छोटे के खिलाफ नहीं जा पारहा हो में कर तो कुछ नकुछ तो करूंगा उसके लिए मैंने बह्याजी के खिलाफ एक चिंगारी ठूंड ली है झाल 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 और घर में सब कैसे हैं यह हमारा दोस्त है अजीद तुमारे दोस्त में जोश बहुत है हाँ वो तो है और इसकी आखों में डर भी नहीं है पर किया इसको पता है कि यह किसके खिलाफ कड़ा हो रहा है पता है सर पचपन से उस हवेली को देखा है सर के अलाना मुझे पसंद नहीं है कल को बैया जी तुमारी जान भी ले सकता ह मैं वो बाते कभी नहीं सोचता जो डर पैदा करें या फिर मुझे दुबारा सोचने के लिए मजबूर करें खुवर जी अगर ऐसा है तो तुम्हारी सोच और तुम्हारे बीच में यह भाईया जी खड़ा है और एक बात याद रखना राजनीती में जब तक किसी बहुबली नेता का हाथ ना हो तो आदमी सूखे पत्ते की तरह उड़ जाता है राजनीती में सफ़ल होने करें किसी बढ़ी नेता या बहुबली का सफ़ली होना बख़ती है किसी बख़ती है तुमने बिल्कुल सही फैसला लिया है दन्यवाद कुवर जी आज से तुम्हारे जोश के जंडे में कुवर जी का डंडा लग गया है शीवा अभी यूपी कॉलेज में अपना समराज ये खड़ा करना है हो जाएगा भी या चलते हैं प्रणाम किसा लाज बिल्स किसमे से थीज़ इस जुम्हारे और दो चोड़ मोझे! पुछाओ! पुछए! चोड़ो! वजी को न खाता है? और क्षेटी का दाम प्राहए दोराण तोराखे पुछाओ मोझे! छोड़ो! पुछाओ! बच्छाओ! इस साले के चुछाओ अचुछाओ! पुछाओ! पुछाओ! बचाओ, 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 बचाओ तो पर कांपे से अइव, आगे? तमजी, इंफो, मिल्या कैου, तरी मैं वढ गांब esc eenच चोडो मेरे का, चोडो चोडो मुझे चोडो चोडो चोडो, चोडो मुझे उड़ उड़ कि अज़ उड़ नगी बार कि अे अए कि अज़ प्रोप्रफ कि अ कि अज़ अज़ कि वड़ कि अज़ कि इए चुझको तुझा आजित मैं कह रहाव। तुझा आजित ये मेरा कुछी नंब भाएगै तुझा यहां से, तुझा यहां से, तुझा! नाम क्या है तुम्हारा? रानी देखो रानी, अब तुम बिल्कुल सेफ हो, उनमें सब यहां कोई नहीं आएगा, तुम जहां जाना चाहों जा सकती हो ओके क्या करने जा रहे थी तुम? क्यूं बचाया आपने मुझे? मर जाने दीजे मुझे पागल हो गई हो क्या? इसी कौन सी बड़ी घटना हो गई तुम्हारे साथ? जो तुम अपनी जान देने जा रही हो, तुम और तुम्हारी इज़त दोनों सेफ है देखिये, मैं अपकी बात मानती हूँ लेकिन मेरे लिए ये कोई छोटी घटना नहीं है मैं बहुत ही गरीब भरसे हूँ और मेरे घर में सिर्फ एक माँ है ये सब काम सिर्फ मैं अपना घर चलाने के लिए कर रही थी लेकिन आज के बाद आज के बाद तुम्हें ये भी नहीं कर सकती बस अब इसके अलावा मेरे पास और कोई रास्ता नहीं बचा है एक रास्ता है चल्लो मेरे साथ लेकिन कहा और हम पास्ता है याद ऑल्रान कर फबियो कर अध में आज कि अधान पाद था रहीं में करते तो करते हैं यह किँन है ते आपट गया अजिय मैं तुम से पूच रहा हूं वजीद यह कौन है यह ड़े ड्नुमी से पूच रहा defic कौन है प्रिय्य एंदर जाओ प्रिय मैंने बोला ना इसे लब आप जई उन्दर जाओ है कि अब भीया हाओ दुनिया समाज नाम की भी कोई चीज होती है बैटा दुनिया समाज की बात आप ना करे बाओ जी तो जादा बहतर होगा मैंने जो भी किया है तंके की चोट पर किया है रात के अंधेरे में मूझ हिपा कर नहीं कि अ झाल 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 कहीं ये फिर से वही शुरुआत तो नहीं प्लान बदलते हैं अब उस अजीद को रास्ते से हटाना नहीं है अब उसे हराना है क्या? अजीब लग रहा है ना? मेरे मूँ से असी बाते हैं पर पापा ने एक अच्छी सीखती और कुछ दिन शांत रहने को भी का है अरे लेकिन भाईया वो बहुत पॉपुलर है लड़के फैन हैं उसके लड़कियां दिवानी हैं वही तो उसकी यही पॉपुलरिटी को खतम करना है कुछ सोच दिमाग लगा छोटे रास्ता जरूर निकलेगा एक ऐसा रास्ता सोच ताकि उसकी यह पॉपुलरिटी बदनामी में बदल जाए रास्ता मिल गया भीया पस आप आश्रवाद दीजिए एक तीर से दो शिकार जाए प्रोप लाए ओीज़ी दैल ओीज़ी दैब ओीज़ी अजीट! अजीट सेर! याँ, अजीट सेर! अजीट सेर! अजीट! अजीट! पहन्चोपखण! रोक! मादर चोट! अजीट सेर! झाल फओस्या था अजेख सेर! सालीब! है चुद कई किदा यह देख चल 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 उपर चल उपर गई प्लीज दूर हमसे अब कर जाएगी मेरे पास मताना मेरे पास मताना प्लीज मेरे पास मताना कि यह जैसा कि हम पहले ही बता चुके हैं कि युप्पी डिग्री कॉलिज में निशाना की छात्रा की कथित आत्मत्या मामले में युनिवस्ट्री के च्छात्र उगर उठें पुलिस पर हमला करने के भी कोशिश की लेकिन किसी तरह वहां मौजूद छात्र नेता जीद ज्यादव शीवा सिंग ने शीवा सिंग ने शीवा सिंग की गई है और अपरादियों के पकड़े जाने तक हम चैन्स नहीं बैठेंगे क्या हुआ भाईया यह जिम गए तो पता चला कि आप आज सुबस हुआ ही अरे आज तो यह हमारा प्रोटीन चेक है अच्छा आज हमारे भाई ने पहली बार हमको प्राउट फील करवाया है शबाज चोटे अब सुन वापस केमपस जा और जाकर उस अजीद का ढंग से चरेत्रचेत्रण कर पुलिस उस तक पहुंचेगी नहीं और अपने चोटे तक तो हम पुलिस को पहुंचने भी ना दें पता है विया समझा जाकर ढंग सर उसकी बनामी कर अब ठीक ठीक अब यह जा चल सुने चलो और सुन हाभी यह वो केमपस में उस निशा को इनसाफ दिलाने के लिए जितना ड्रामा कर सकता है न जाके कर हम काई को ड्रामा करेंगे इस ड्रामे को ही राजनीती केहते हैं चोटे तू नहीं समझेगा सला हमको तो बहुत अपसूस है किस बात का बहिया निशा के मरने का अवे नहीं वे पगले ले नहीं पाए उसकी समझे अब यह चैन खुला है आपका देखो सला अभी तक याद में चैन भी करक्षे हुए है फोली स्बाचाशन मुर्दाबाद तक बोली स्बाचासन मुर्दाबाद ठीक हो मेर में ठांजिज़ण को शली भी और जास अधिलो को शीजेंगte सब्सक्षां को शनीन ख लुकत। शनीन खर असाही है charcoal सेचं़के ख़ंद ख़ंदाबाद पुलिस परजाशन मुर्दाबाद, आप लोग शांत रहे, किरपया मेरी बात सुनिए, हमें बाते नहीं, इंसाफ चाहिए सर, और अगर हमें न्याय नहीं मिला, तो हम किसी भी हद तक चले जाएंगे सर, हम इस इलेक्शन का तब तक बहिशकार करेंगे, जब तक कि निशा को इंसाफ नहीं मिल जाए, क्यों भाईयों, निशा को इंसाफ दो, निशा को इंसाफ दो, शांत हो जाए, शांत हो जाए, शांत रहिए, देखिए, मैं आप लोगों के इमोशन को समझता हूँ, इसलिए कम और जहां तक निशा का संबंध है तो आज ही मैं SSP से बात करता हूँ थैंक यू पहले तुम मेरी बात सुनो यह चक्कर के है वसीम तुमने हमको बोला जा कि निशा को बोलो अजीत ने उसको मिलने बुलाए है और हम यह सोच के परिशान हो थे कि अजीत अजीत निशा हो कैसे मरवा सकता है और अभी हमने तुमको विक्रम के साथ देखा और तुमको विक्रम के साथ देखकर न हमें कुछ कुछ समझ में आने लगा है तुम सच सच बताओ यह चक्कर क्या है सारा देख फरीदा मैंने तुझे बताया या तुने उसे भेजा सब भूल जा वरना बहुत बड़ी मुसीबत में फच जाएगी नीशा के लिए नारे लगा बस किया हो आजीत कहा जारा है घर जा रहा हूं घर क्युं एक यह रहते का करूँगा वैससा भी एकशन दो महांने बाद होने वाला है तो ठीक है दो महाईने बाद होने वाला है एनसा क्या ऍहला नहीं हमेशा के लिए फिर उत्त nla do कि तब देखी जाएगी वैसे भी मैं कहीं भाग नहीं रहा हूं बात भागने की नहीं अजीद लेकिन ऐसा भी क्या अर्जेंटा गया कि तू बिना बताए मुझे यहां से जा रहा है अब हर बात तो मैं तुझे नहीं बता सकता कुछ पर्सनल काम है यह तू आज कैसी बाते क क्या हुआ है तुझे सीधी और साथ सुथ्री बात कर रहा हूं हर आदमी के अपने कुछ पर्सनल लाइफ होती है चलता हूं बाए अजीद माजी अब बहुत प्यारे हूं शायद इश्वर सबकी मा को आपके जैसे ही प्यारा मनाता हो का तन तन चाय अरे बट दोई कप हाँ बिकाज मैं नहीं प्योंगी क्यों डाइटिंग हेल्थ कॉंशर्स हां अच्छा यह लीजिए ठीक है हम बहुत अच्छी है बेटा हम तुम्हें इस घर में आके कुछ ही दिन हुए है मगर लगता है तुम्हारा हमारा सद्यों का संबंध है कुछ रिष्टे उपर वाला लिखके भेजता है माजी जिन्हें इनसान खुद भी नहीं समझ सकते बेटा एक बाद बोलू जी तुम मझे माजी नहीं मा कहो बेटी ने तुम मझे आज तक मा नहीं कहा कम से कम बहुत हो मान ले मा मुझे पूछना तो नहीं चाहिए लेकिन अजीद अपको मा क्यों नहीं मानता पता नहीं शायद कुछ रिष्टे उपर से नहीं बनके आती ऐसा नहीं मा मैं जीद से बात करूँगी बात कोई फायदा नहीं है लेकिन हाँ तुम्हें देखकर मुझे एक उमीद तुजागी है वैसे तो हर मा को उसका बेटा पहले मिलता है और फिर उसे बहु मिलती है लेकिन मुझे बहु पहले मिली है और शायद बेटा भी मुझे बाहर कुछ नहीं कर रहे थे दे बैक और इसे पैना रखा क्या पैना रखा है मतलब मेरा है आच्छा तब ठीक है कपड़े खरीट के ते उसके पास नहीं है मेरे साथ किचन में चलिए मुझे आप सिक बात करनी थी कि बोलो कि आप माजी को मा का दरजा क्यों नहीं देते हैं वैसे मुझे पूछने का तो कोई हख नहीं बनता लेकिन कि आ या आपका घर नहीं है यह घर मेरा भी है और तुमेरी माजी कि मेरे बाओजी कि पत्नी भी जी कि पत्नी और मा में क्या फर्क है इस फर्क में एक दर्द चुड़ा है जो मैं तुम्हें नहीं बता सकता यह कि ऐसा सका हुआ जिसकी कल्पना का आइसास भी मैं दर्थ पैदा करता है कि ParaWell दिखा है तो हमने मां जी कि आंखों में देखा है किसा बेटा होकर भी बेटा ना हो ने का हो सकता है हो सकता है अपका जख्म भर जाये कि आगे आप सारा सारा दिन आपको आखे देखने के लिए तरस्ती है मैं भी तो सारा दिन तुम्हें देखने के लिए तरस्ता हूं कि दर्वादा तो बंद कर ले कि क्या हुआ कि क्या हुआ है कि कि अधिया कि अधिया कि अधिया के शादी की ड्रांस की प्रेटिस अवी से प्रेटिस चालू कर दो किल अधिया था तू भी ना जया कि अदृम्हा इसाद आपके सार्थ अच्छा वहवार नहीं कियाना इसा नहीं पता तुमने मुझे मा कहकर कितना बड़ा दरजा दिया है आज मैं बहुत खुश हूँ बेटा आज तुमने ये कहकर मेरे दिल का भी बोज हलका कर दिया है अजीट के साथ अब चल चल पीछा कर आप चल दी बेठो अजीट करने वेठों है अजीट करने वेठों है अजीट करने के लिए प्रिया तुने ये अकवास सुनाने के लिए मुझे फोन किया है अजीट के साथ गुल चड़रे हूरा तो जाए अजीट के साथ गुल चड़रे हूरा तो जागा अजीट के साथ मेरे सामने ही ये अजीट के गुला तो अभ जुक है अजीट कर सवे। अच्छा सुन्न अभ जैसा में बोल रहा हूं येजरा इंचिए लेना है हम्योगन चल्न रहा हूं चल्रय रहा हूं छल्राह रहा हूं चल्रया चल्रया हेलो शिवा बबलु ठाकर बोल रहे हैं हम कहां हो अब सरा में कुछ बात करनी है मेरा मूड अभी बहुत खराब है बबलु मैं तुस्से कुछ बात नहीं कर सकता अभी मूड खराब है बैटा सही जगह है और भाईया अभी तो हम आपका मूड खराब करेंगे बबलु इच कमिंग अरे गाली निकालो यह तंडर पर्स पीचहिए ठीके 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 नहीं मुझे चाहिए तो चाहिए ओके भाईया यह जो जो मांग रही है ना बस दे तो ठीके अभुलु वर्या पड़्डा जीते रहो जीते रहो जीते रहो पुछ जीते रहो पुछ शिंग साफ क्या हुआ, शिवा इतने टेंशन में क्यू हो वो सब छोड जिसके लिए तुझे यहाँ आना पड़ा वो बोल देख शिवा, मैंने बहुत सोचा तेरे बारे में और वो सालाifice, अजीत, उसके बारे में अब उसके बारे में तुझे क्या बता हूँ, मैं तो उसे बचपन से जानता हूँ फिर छोड़ो से, देखो मुझे ऐसा लगता है कि तू गलत नहीं है वैसे भी शिवा, एक छोटे से कैंपस के इलेक्शन के लिए दो ठाकर लड़ाई करें, वो भी शेहर के इतने दबंग, इतने स्ट्रॉंग ठाकर, अच्छा लगता है क्या, नहीं, बिलकुल भी नहीं अब एक ठाकर दूसरे ठाकर से पूछ रहा है, बता, क्या करना है मेरा मूड बहुत खराब है बबलू, मैं किसी मूड में नहीं हूँ बोलने के, अरे तो हम है ना, हमको बताओ, हम तुम्हारा मूड ठीक कर देंगे, अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे मादेव सुसाइट कर लिया इसलम्दे के चक्कर में कुकर्मी अब यह देखो आइटम भसाया हुआ है किसकी बात कर रहा है तू अरत तुम्हारा मित्र है अजीत यह यह देखो क्या कुकर्मी हरकते है हुआ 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 है हुआ हुआ हालो हमें करते हुँ तुम्हें थोड़ा बीजी हुआ है प्रिया किसका फोन था प्रिया हां मेरी सेहली का फोन था हुआ है ओके क्या हुआ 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 है अगर किसी भी चीज की जरूरत हो हमको बोलो मतलब किसी भी चीज की जरूरत है मतलब हैं चाहिए यह अटा बबलू कुझे जाने दे इस सभीली में कितनी इज़त है आपकी यह बताने की जरूरत नहीं है मलिक और ताकत ना आपके पास है ना आपके हाथ अगर होती तो छोटी ठकरायन कहीं बटकती है क्या मूला क्या मूला क्या हुआ मालिक मारी ना रुक क्यों गए ऐसा करके मैं अपने आपको सही जाबित नहीं कर सकता है मेरे बारे में जो तू सोचता है पुष्पा और छोटे भी तो वही सब सोचते होंगे मेरे बारे में क्या हाइ Oh, John. हुँ हम आप तो हमारी कमजोरी बनते जा रही हैं आप नहीं होते तो पता नी मेरा क्या होता मैं तो तड़पthyरेश आते हैं हां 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 है कि पताने क्यों लग रहा है कि वो कि आगे हुए है रहा है कि कि पताने कि अप्कुमने लग अटिक है जाताय। अड़ी अब्योर्य तरहिए तरहिए वो बुझे नेन नहीं आ रही थे न तो भाहर ठोड़ा टेहलने के लिए चली गई थी विच्छोड़ी के साथ देखा मैं तुझे कुछोड़ियो मुझे छोड़ियो मुझे हैं फोड़ियो मुझे बोशे-बात करने ह् छोड़ियो मुझे क्या बात करने हैं तुशे आ गई थे में पपवा से मिलने सुनना चाहते हैं न आप तो सुनिये मेरी जिस्म को सुख चाहिए और मेरी को को आलाद और आप आपसे तो होई नहीं पा रहे आप तो मुझे बांच कहके इस घर से भाहर निकाल दोगे जैसा अपने पहली बीवी के साथ किया था लेकिन मैं मैं ऐसा उन्हें नहीं दूँगी मैं दूँगी इस अवेली को जिराख बेशचन तुझे शरम नहीं आ रही तुञे कि ठखौर अओन रहे आ रही है आ रही है मुझे शरम तब ही तुझो भी किया इस घर के चार दिखारी एंदर किया कहीं कहीं बाहर जा के मुझे ही मारा मैंने और हाँ आज के बाद आप मुझसे इस बारे में कोई बात नहीं करेंगे शाली अवेली को चराग देने के नाम पर अपने जिस्म की आख बुजाती रही और मैं सहर के घुट पी कर सब कुछ बर्दास करता रहां लेकिन आप कि ऐसा नहीं होगा कि मुझे बावर चाहिए बावर और यह मैं छोड़े से लेकर जाऊंगा भाया जी आपने जीते जी कभी नहीं देंगे इसलिए उसे मारना होगा यह क्या प्लानिंग चल रहे है अब जो भी सोच रहे हैं गलत नहीं सोच रहे हैं लेकिन यह सोचा है यह होगा कैसे अब यह सोचा नहीं है लेकिन कोई ना कोई रास्ता तो जरूर निकले रास्ता अपने आप नहीं बनता है अगर ऐसा होता तो आप अब तक चुप नहीं बैठते क्या मतलब आप बस बैठके चिलन फूकिये आप से कुछ नहीं होने मारा जो भी करना है मुझे ही करना होगा मेरे बेटे की भवेशे के लिए मुझे ही सोचना होगा आप अगराईन बहुत नहीं करना कि बड़ी करेंट है बोले ठकवराईन थकुराईन नहीं तुम्हारी पुष्पा हाँ पुष्पा बोलो कैसे याद किया मैं अपने बेटे को इस घर का वारिस पनाना चाहते हूं अच्छा सोचाए हर मा को अपने बच्चे के अधिकार के बारे में सोचने की जरुवत है लेकिन भाहिया जी ऐसा नहीं चाहते वो ऐसा होने नहीं देंगे मुझे आपकी मदद की जरुरत लगेगी आप विजय बाहदुर जी को जानती है न उन्हें कौन नहीं जानता तो विजय बाहदुर जी के याजनम दिन की पाटी है तो वहाँ आपको बबलु को किसी तरह भेजना है भाईयाजी के साथ बाकी का मैं देखना तोनों पहुंच आएंगे मेरा वादा है आपसे तो मेरा भी वादा है तुम्हारा काम हो जाएगा पुश्पा चल्दी मेरते हो आपसे यह पकड़ो पकड़ो एल्व क्या नाम है तो मारा? मनेश ठाबू सार यह पकड़ो यह भी पकड़ो और काम में किसी दरगी चूक नहीं होनी चाहिए समझा काम तो पक्का हो जाएगा ठाकुर साब इसके लिए बिल्कुल निस्चंत रहिया आज की रात विक्रम के जिंदगी की आखरी रात होगी लेकिन पकड़ी जाने के बाद मालिक आप मुझे बचा लेंगे ना अब वल तो तुम पक्ड़ेनी जाओगे तुम्हारा पूरा रिकॉर्ड देख लिया है मैंने जी मलिक और अगर पक्ड़े गए तो पुलिस के सामने चुपचाप इल्जाम कभूल कर लेंगे के पुरानी रंजिश के चलते तुमने भी करिम को मारा है ठीक ठीक है मलिक पर मुक्र जाना है जी ठीक है उसके बाद जिल से बाहर निकालने का सिमा मेरा ठीक है ठीक है मारा प्राम जान से जाना है को लगा है कि वाह मालिक वाह आपने तो एक तीर से दू शिकार कर दिये बहिया जी और इसके खून का इंतिजाम ठकराइन कर रही है और उसके नाजा इस खून का इंतिजाम आपने कर दिया मैंने तो कर दिया दिमाग तो तेरा भी है ना मैं तो आपका गुलाम हूं मलिक एक बार पावर आजाने दे फिर तो गुलाम नहीं गएगा बसीर होगा बसीर प्रताप विजे बाहदुर जी की पार्टी में कैसे क्या करना है सबसेट कर दिया ना जी बैया राना ने अपने टीम लगा दिया है राना हा भया सब भरोसे के आदमी है ना भया सब बेवस्ता कर दिया है अगर कोई गलतीस पगड़ा गया ना तो अपना मूह नहीं खोलेगा उनको समझा दे है कि उनके परिवार के जिम्मेदारी हमारी है गुड वैसे भी जो हमारे प्रती वफादार र कर्ण के लिए वर्चस्व की लड़ाई थी है अब देखो ना हमने भी इस माभारत में एक कर्ण खोज लिया है कर्ण कर्ण है कर्ण हो है कर्ण है वो है अजीट उसके सार्थी का बेटा है उसको फोन लगाओ और उसको आज पार्टी में बुलाओ ची बहिए कि अभाबलू मैं है जीताओ जी कि यह रामलखन की जोड़ी पार्टी में कि जा रही है ना हम नहीं वच्चित के तू नहीं चाहिए ह। तू नहीं जा रहा है हम क्या करें म RB वह जाकर करें तुम घर रहें तो मलति है एखंड मझें जोड़ County है तूम ओडों में पूंशाने है तुम है अगर MP की टिकित में находится तो स्वब्सक्राइब दिखेंग 2 ले टर नहीं जोठाइए सॉकसित के खाया है तो बिल्कुल सही बोल रहे ना चुटत तू भी दे मेरे साथ में चलेगा हाँ मैं बाम्मी सा पूछ लेता हूँ अब तो बड़ा होजा मैं मैं बोल रहा हूँ ना मैं बोल रहा हूँ ना पक्का ताउजी मैं लेकर जाता हूँ इसको चल तू आजा पुर्णाम ताउजी आओ जाप बढ़ा करें हम हैं चलो गाड़ी निकल आओ चलो जंप मैं ना मैं चलो ये इसल म सलेगर्णा जाओ सुग्टर आभ मैं इसा नाव olur जी चलो को बेकर आए वीकल्ण थायवोंग बढ़ा हुआ धुरि дело बड़का जा जोते हों ले करें को सुभ़ को इक हो मैं प्रणाम कुवर जी खुश रहो यह विक्रम को कहां बेजा अपने बबलू के साथ पार्टी में यह जानते हुए कि वो मौत के पार्टी है इसलिये तो बेजाए मतला मतलब यह कि आज के बास से इस हावेली पर सिर्फ मैं राज करूँगा सिर्फ और सिर्फ मैं आप अपने बेटे गो मौत के मौ में कैसे ढखे सकते हैं? कैसे? अब ना नहीं, सिर्फ तेरा बेटा हरम साधी, वो छोटे का एक बाप था जो तेरी कोख से भूटा था, और आसके बाद, उच्छी आवास में मुसे बात नहीं करना. विक्तार! और मैं से खु coconut, भाप खुछ से भादें हैं मौ आब झाल मैं भादे एक बादेक्षा के एक हैं? झाल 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 झाल